नमस्कार, मैं हूं doctor Swati Pal, consultant physician at WeClinic Kanpur. मैं आप लोगों को अपने एक पेशेंट के बारे में बताना चाहती हूँ जिनका नाम था Manoj sinha. इनकी समस्या ये थी कि जब भी फ्रेश होने के लिए जाते तो उस दौरान इनको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा मात्रा में होती थी और इनको रेक्टम एरिया में इंटरनल मस्से भी महसूस होते थे। जब भी फ्रेश होने के लिए जाते थे उस दौरान इनके रेक्टम एरिया में सूजन आ जाती थी, जिसकी वजह से इनको दर्द, जलन, चुभन का एहसास हमेशा बना रहता था। उठने बैठने में बहुत ज़्यादा तकलीफ रहती थी, पेट साफ नहीं हो पाता था। फ्रेश होने के लिए दिन में लगभग 3 से 4 बार जाना पड़ता था। इस समस्या से लगभग 7 साल से परेशान थे। ऑनलाइन माध्यम के जरिए उन्होंने हमसे कांटेक्ट किया और दवाइयाँ ली। 2 महीने के इलाज के उपरांत ही आज ये 70% तक ठीक हो गए हैं। आइए सुनते हैं इनका feedback।
Hello, Manoj sinha ji से बात हो रही है?
hello. जी हाँ।
नमस्कार सर, मैं WeClinic Homeopathic Kanpur से बात कर रहा हूँ सर, जहाँ से आपकी मेडिसिन चल रही थी।
जी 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 जी।
सर अभी आप कैसा महसूस कर रहे हैं हमारी मेडिसिन लेने के बाद?
ठीक है, अभी तो आराम है।
अच्छा सर, ये फीडबैक के लिए कॉल है सर, बता पाएंगे कितने परसेंट तक आपको आराम हो गया है?
हमको तो लगता है कि अभी तो 70% लगता है आराम है।
अच्छा, 70% तक आराम लग रहा है। सर दवा से कोई साइड इफेक्ट तो नहीं महसूस हुआ आपको?
हाँ। ना, साइड इफेक्ट क्या है, कुछ नहीं।
अच्छा सर, बता पाएंगे दवा लेने से पहले आपको क्या प्रॉब्लम हो रही थी?
तो दवाई ब्लड वगैरह आ रहा था।
अच्छा सर, पाइल्स की प्रॉब्लम थी आपको मतलब।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा, अगर सर और कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो हमारे WeClinic दिए गए नंबर पर आप अपनी प्रॉब्लम को बता सकते हैं।
ठीक ठीक है sir, thank you.
Thank you sir.
यदि आपको भी पाइल्स, फिशर, फिस्टुला जैसे किसी भी बीमारी संबंधित कोई भी परेशानी हो रही, जैसे कि रेक्टम एरिया से ब्लड का आना, रेक्टम एरिया में दर्द, जलन, चुभन का एहसास होना, पेट साफ ना हो पाना, फ्रेश होने के लिए दिन में लगभग 3 से 4 बार जाना, या फिर एसिडिटी की समस्या बनी रहे, या फिर आपके रेक्टम एरिया से पस का डिस्चार्ज होता हो, तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं और हमसे उचित परामर्श ले सकते हैं। धन्यवाद।